STOCKMAN एक बार फिर से आपके लिए एक detail analysis लेकर आया है। ओके, तो थोड़ा हम ब्रीफ कर देते हैं कि हमारा एनालिसिस किस तरह का रहता है और कैसे रहता है। तो बेसिकली हम टेक्निकल एंड फंडामेंटल दोनों एनालिसिस करते हैं। दोनों एनालिसिस करने के बाद टेक्निकल इंडिकेटर Study के करने के बाद इंडिविजुअल जो हमने एनालिसिस किया है उसका एक स्कोरिंग रहेगा और उस स्कोर को हम कंबाइन करके Technometer में प्रेजेंट करेंगे। सेम Fundamental Analysis में यही करता है। कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स है जो बैलेंस शीट में हमें मिलते हैं वो Study करेंगे और उसके बाद उसका भी हम एक Business Meter के तौर पे उसको रिप्रेजेंट करेंगे कि वो उसमें कितना स्कोर ले जा रहा है। तो आगे मूव करते हैं। तो ये वो कौन सा स्टॉक है जिस पे हमने आज टेक्नो और फंडा दोनों एनालिसिस किया है, उसका नाम है Bliss gvs फार्मा। ये फार्मा सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है और इसकी अगर ब्रीफ हिस्टोरिकल बातें कर ले तो ये 1984 में बनी हुई है कि अभी फिलहाल 5 मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स है जहाँ पे ये खुद के प्रोडक्ट्स बनाती है और उसकी 64 कंट्रीज में प्रेजेंस है। इसकी मेनली प्रोडक्ट कैटेगरी की बात करें तो तीन प्रोडक्ट कैटेगरीज में उसको डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट है फार्मा प्रोडक्ट्स, जिसमें ये बनाता है dry powder for injections, capsules, eye and ear drops and oral solids. Second category की बात करें तो थेराप्यूटिक्स आता है। थेराप्यूटिक्स में इसके मेनली जो है anti malarial, anti fungal, anti bacterial and anti diabetic medicine बनाती हैं। Then moving to third category, जो अदर हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स है और अदर हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स में बाम हो गए, रोल ऑन हो गए, क्रीम हो गए और लोशन। एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन यह है कि ये एंटी डैंड्रफ शैम्पू भी बनाता है। और इसका अगर हम रेवेन्यू की बात करें तो उसका 95% रेवेन्यू सिर्फ एक्सपोर्ट से आता है। और ये हम मानते हैं कि अगर किसी भी कंपनी का रेवेन्यू एक्सपोर्ट से आता है तो वो कमाई अच्छी खासी होती है। अब मूव करते हैं Technical Analysis. हम पर्टिकुलर Bliss gvs फार्मा की बात करें तो उसको हमने चार इंडिकेटर्स में detail analysis किया है। वो चारों इंडिकेटर्स का इंडिविजुअल स्कोरिंग रहेगा वेटेज के हिसाब से और उसके बाद उसका टोटल 50 में से उसका स्कोर बन के आएगा एज ए Technometer. तो वो कौन से चार इंडिकेटर्स है जिसमें हम Study करने वाले हैं। सबसे पहला है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, बेसिकली ये Trendline Study है। और Bliss gvs फार्मा की बात करें तो इसका सपोर्ट, जो पहला सपोर्ट बन रहा है वो 68 है और जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस बन रहा है वो 90 की बात है। एक इम्पॉर्टेंट नोट आपके लिए कि हमने वीकली टाइम फ्रेम पे इसका चार्ट Study किया है। अगर मान लेते हैं कि ये सपोर्ट 68 का है, जो नीचे की साइड डाउन साइड ब्रेक होता है तो वो 55 के आप पे सपोर्ट ले जा सकता है। बट अपोजिट साइड अगर मान लेते हैं कि ये 90 का रेजिस्टेंस क्रॉस कर लेता है, अप साइड ब्रेकआउट देता है तो वो 115 तक भी जा सकता है। बट अभी फिलहाल Bliss gvs फार्मा का जो करंट मार्केट प्राइस है वो कहीं ना कहीं 75 टू 82 के आसपास ट्रेड हो रहा है, यानी ये सपोर्ट 1 से लेके रेजिस्टेंस 1 के बीच में ट्रेड हो रहा है और इसी वजह से इसका जो स्कोर हो रहा है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में 10।
नेक्स्ट इंडिकेटर की बात करें तो वो है RSI relative strength index. ये सबसे वाइडली यूज इंडिकेटर है और सबसे गलत यूज़ यही भी होता है, क्योंकि हर किसी को ये मालूम है कि 70 अगर RSI है तो उसको बेच देना चाहिए उस स्टॉक को, या तो फिर 30 आ रहा है तो उसको बाइंग करनी चाहिए। फ्रेंड्स, ये आप नोट कर लीजिए कि ये सही नहीं है, यानी कि ये थंब रूल नहीं है। हर RSI का अपना पैटर्न होता है अपने स्टॉक के हिसाब से। तो Bliss gvs pharma की बात करें तो उसका RSI अभी जो करंट लेवल है वो 44 है और हिस्टोरिकल RSI chart study करके हमें ये पता चल रहा है कि वो ओवरसोल्ड जोन की जो बात कर रहे थे हम, वो कहीं ना कहीं Bliss gvs pharma में 30 टू 40 के बीच में आ रहा है। यानी ये मान के चलिए आप कि वो कहीं ना कहीं ओवरसोल्ड जोन में ही अभी भी फिलहाल ट्रेड हो रहा है और उसी वजह से उसका जो स्कोर बन रहा है वो 12.5। आगे मूव करते हैं फ्रेंड्स, थर्ड इंडिकेटर Study वो है वॉल्यूम, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने उसका OBV लिया है और OBV study करने के बाद जैसे कि आपकी स्क्रीन पे आप देख रहे हो, वो अगर मैं बात करूँ 200, जब Bliss gvs pharma का Share price 200 था तब वो 81 मिलियन के आसपास उसका OBV था और वो आज की डेट में 71 मिलियन है, यानी इतनी गिरावट नहीं है इतने बड़े फॉल के बाद। तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स को कुछ पॉजिटिव लग रहा है इस स्टॉक में बारे, बारे में कि आगे ये अच्छा रिटर्न दे सकता है और इसी वजह से इसका स्कोर बन रहा है 7.5। लास्ट इंडिकेटर की बात करें फ्रेंड्स तो वो है अपना पैटर्न। पैटर्न बेसिकली हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि इसमें कोई पैटर्न बन रहा है कि नहीं बन रहा है। अगर वो बन रहा है तो वो रिलायबल है कि नहीं है। जैसे कि हेड एंड शोल्डर पैटर्न है जो काफ़ी रिलायबल माना जाता है। वैसे भी कुछ साइड के लिए भी पैटर्न होते हैं जिसको हम बुलिश पैटर्न बोलते हैं और कुछ बेरिश पैटर्न भी होते हैं। बट अगर हम इसके Bliss gvs के चार्ट की बात करें तो उसमें डेली टाइम फ्रेम में हमें असेंडिंग ट्रायंगल मिल रहा है जो फॉर्म हो चुका है। नोट कीजिए फ्रेम, हमने क्लियरली मेंशन किया है कि ये डेली टाइम फ्रेम में, हालांकि हमने पूरे सारे इंडिकेटर्स वीकली टाइम फ्रेम पे Study की है और इसी वजह से पैटर्न में इसका स्कोर 5.0 हो रहा है। हमने चार इंडिकेटर्स Technical Study कर दिए और उसके detailed analysis आपके सामने रख दिए। अब इसका क्यूमुलेटिव Technometer में स्कोर क्या होता है वो हम आगे वीडियो में देखेंगे। अब हम मूव करते हैं अपना जो नेक्स्ट एनालिसिस है Business Meter, यानी Fundamental Analysis करेंगे, जो फैक्चुअल्स डेटा है उसका स्कोर करेंगे, उसका वेटेज होगा और उस वेटेज के हिसाब से उसका Business Meter में अल्टीमेट स्कोर क्या आ रहा है वो हम आपको शेयर करेंगे। इसका भी सेम कंसेप्ट है, टोटल 50 होगा उसका मैक्सिमम स्कोरिंग और उसमें से उसका Business Meter में ये पर्टिकुलर स्टॉक कितना अचीव कर पा रहा है। तो चलो देख लेते हैं वो फोर फैक्चुअल डेटा एनालिसिस कौन सा है। तो सबसे पहला है Promoter Holding. अगर Promoter Holding की बात करें तो इसका Bliss gvs पे 33% Promoter Holding है, वो काफ़ी कम है और इसी वजह से Promoter Holding में इसका स्टॉक स्कोर कर रहा है five. Then moving to important and very important interesting facts that friends, LIC India इसमें सिक्स परसेंट के आसपास अपना स्टेक होल्ड करता है। अब ये कितनी इंपॉर्टेंट है वो आगे फ्यूचर में स्टॉक प्राइस से रिवील होगा। अब बात करते हैं Debt टू इक्विटी की ratio. Current debt to equity ratio point thirteen है, वो नेग्लिजिबल है और इसी वजह से इसका स्कोर हो रहा है twelve point five. Then moving to next parameters, वो है अपना profit growth for the last five year. ये कंपाउंडेड Profit Growth है जो Bliss gvs फार्मा में काफ़ी ख़राब है, नेगेटिव फिफ्टीन परसेंट, यानी इसका प्रॉफिट डाउन साइड है और इसी वजह से इसका स्कोर बन रहा है two point five. Then moving to next parameters, वो है compounded sales growth for the last five year. तो उसी में भी STOCKMAN ने analysis करके ये पता चला है कि ये माइनस वन परसेंट है, यानी सेल्स में लास्ट फाइव इयर्स में कोई इतना भी इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ है और उसी वजह से Sales Growth में इसका स्कोर हो रहा है ओनली टू पॉइंट फाइव। तो हमने चार पैरामीटर्स Study कर लिए हैं और उसमें से Business Meter का भी स्कोर आ गया है अपने पास। तो अब फाइनल कंक्लूजन की ओर बढ़ते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि Technometer में और Business Meter में इसका क्या स्कोर हो रहा है। Business Meter में इसका स्कोर 22.5 ओनली हो रहा है आउट ऑफ 50 और हालांकि Technometer में इसका स्कोर हो रहा है 35 आउट ऑफ 50, यानी टेक्निकली चार्ट के हिसाब से ये स्टॉक काफ़ी साउंड है, बट कहीं ना कहीं बिजनेस में इतना ये परफॉर्म नहीं कर पा रहा है और इसीलिए इसका जो स्टॉक मीटर है वो 57.5 स्कोर आ रहा है आउट ऑफ 100। फॉर STOCKMAN अगर ये स्टॉक मीटर बिलो 60 65 है तो कहीं ना कहीं मुझे कॉशियस होना है। आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तो हमने आज Bliss gvs pharma का detailed analysis किया और उसके हिसाब से हमने स्कोर भी दे दिया है। अगर नेक्स्ट की बात करें फ्रेंड्स, आपके पास कोई ऐसा स्टॉक हो जिसमें आपको लॉस हो रहा है या तो आप खुद उसमें Study कर पा रहे हो बट डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, आप हमें stockmanideathegmail.com में अवश्य अपनी क्वेरी डाल सकते हो। हम हंड्रेड परसेंट उस स्टॉक का analysis करेंगे और आपको वीडियो भी शेयर करेंगे। अगर रिसेंट अपडेट की बात करें फ्रेंड्स, तो रिसेंटली हमने न्यूज़पेपर में और टीवी में भी देखा है कि काफ़ी लोगों के Demat account हैक हो गए और इसकी वजह से उनके जो होल्डिंग्स था वो ऑटो सेल हो गया। कौन थी कंपनी, क्यों थी कंपनी, उन सब में हमें नहीं गिनना है। बट अगर मैं आपको एक ऐसे डिस्काउंट ब्रोकरेज की बात करूं जिसमें टाटा का इन्वेस्टमेंट है और वो है अपस्टॉक। अगर आपको अपस्टॉक में अकाउंट ओपनिंग करवाना है तो उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल के रखा है, उस लिंक पे क्लिक कीजिए और तीन क्लिक में आपका अकाउंट इजीली ओपन हो जाएगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स, STOCKMAN की यही सलाह है, पढ़ते रहिए, नई इन्फॉर्मेशन गैदर करते रहिए और हंसते रहिए।